नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। RO/ARO exam में जिसकी परीक्षा 20 सितंबर को निर्धारित की गई है, तो उसी के परिप्रेक्ष्य में उत्तर प्रदेश स्पेशल के वीडियो से जो है जनगणना 2011, इसमें तीन चार क्वेश्चन जनगणना से पूछा जाता है, तो उसी के परिप्रेक्ष्य में ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में 10 लाख ही नगरों की संख्या है। तो राज्य में 10 लाख ही नगरों की संख्या है 2011 के अनुसार कितने हैं? तो इसका आंसर होगा बी सात। सात जो है ऐसे 10 लाख ही नगर हैं जिनकी जनसंख्या 10 लाख से अधिक है। क्वेश्चन नंबर दो है, 2011 के अनुसार निम्न में से सबसे कम जनसंख्या वाला जिला। तो सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन है 2011 के अनुसार? तो इसमें आंसर होगा बी महोबा। कौन है? महोबा। क्वेश्चन नंबर चार है, 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात है। तो दो, 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात कितना है? तो ये है 902। क्वेश्चन नंबर पाँच है, 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग है। तो कुल आबादी का लगभग कितना है? तो कुल आबादी का लगभग है 48%। कितना है? 48%। क्वेश्चन नंबर छः है, उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से घटा। ये कब घटा था? ये घटा था 1991 से 2001 के बीच में। क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक 10 की वृद्धि देखी गई। तो प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक 10 की वृद्धि देखी गई, तो ये देखी गई थी कब? 1991 से 2001 के बीच में।
क्वेश्चन नंबर नौ है, 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में एसटी की सर्वाधिक सांद्रता है, यानी सबसे ज़्यादा एसटी कहाँ पर पाई जाती हैं? तो ये है सोनभद्र में। आंसर होगा सी, सोनभद्र में। क्वेश्चन नंबर दस है, 2011 के अनुसार केवल निगम क्षेत्र में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम है। तो नगरों का सही क्रम है तो यह है लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद, आगरा। क्वेश्चन नंबर 11 है, 2011 के अनुसार निम्न में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन है? तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? तो वो है गाजियाबाद। क्वेश्चन नंबर 12 है, 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष अनुपात है, तो ये है 912 प्रति 1000 पे। क्वेश्चन नंबर 13 है, 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय आबादी वाला जनपद है। तो सर्वाधिक नगरीय आबादी वाला जनपद है गाजियाबाद। क्वेश्चन नंबर 14 है, 2011 के अनुसार जनसंख्या में किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान है? तो वह है सिख का। क्वेश्चन नंबर 15 है, 2011 के अनुसार उच्चतम साक्षरता है, किस जिले में उच्चतम साक्षरता है? तो वह है कानपुर नगर में। क्वेश्चन नंबर 16 है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है। तो उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है गौतम बुद्ध नगर। क्वेश्चन नंबर 18 है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला चार जिलों का सही अवरोही क्रम है। चार जिलों का सही अवरोही क्रम है, जिसका आंसर होगा बी, गौतम बुद्ध नगर, कानपुर, औरैया, इटावा। बी इसका आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 19 है, जनगणना 2011 के अनुसार निम्न कथनों में कौन से सही है? तो इसमें पूछा है कौन सा सही है। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती तो सही है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला देवरिया गलत है। न्यूनतम जन घनत्व वाला जिला ललितपुर ये भी सही है। नगर निगम के क्षेत्र में जनसंख्या के आधार पर राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कानपुर ये गलत है। एक और तीन इसमें केवल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, एक और तीन इसमें सही है। तो उन्नीस का आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, 2011 के अनुसार राज्य में एक हज़ार बालकों पर बालिका शिशुओं की संख्या है। तो ये है कितना बालिका शिशुओं की? नौ सौ दो। आंसर होगा बी नौ सौ दो। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, 2001 से 2011 की अवधि में प्रदेश में जनसंख्या वृद्धि दर रही। तो यहाँ से 2001 से 2011 के बीच में 10 वर्षों में जो है उत्तर प्रदेश में कितनी प्रतिशत जनसंख्या वृद्धि हुई है ये पूछ रहा है। तो ये वृद्धि है बीस दशमलव दो दो प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर बाईस है, 2011 के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में जिलों को व्यवस्थित कर सही कूट चुने। तो ये घटते क्रम में चुनना है इसको। तो सबसे पहले आपका आ जाएगा इलाहाबाद एक नंबर पर, इसके बाद दूसरे पर मुरादाबाद, तीसरे पर हो जाएगा गाजियाबाद, चौथे पर कानपुर। यानी कि इसका आंसर ए सही सुमेलित है। बाईस का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? किस जिले में जो है साक्षरता उच्चतम है? तो वह जिला पूछ रहा है इसमें, तो इसका आंसर होगा तेईस का ए, गौतम बुद्ध नगर में। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, 2011 के अनुसार निम्न में से क्या सही नहीं है? इसमें सही नहीं है पूछा है ये, इसका आंसर होगा सी, इसकी दस की वृद्धि सत्रह दशमलव सात है, सही नहीं है। अभी बताएं इसकी दस की वृद्धि बीस दशमलव दो दो प्रतिशत है, तो ये गलत है। इसके अलावा इसमें जो है यह देश की जनसंख्या का सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत निवास करता है उत्तर प्रदेश में, ये सही है। यहाँ देश के निवासियों के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं, ये भी सही है। इसकी लिंगानुपात नौ सौ बारह, ये भी सही है, यानी सी इसमें गलत होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, 2011 के अनुसार कूट में सही उत्तर का चयन कीजिए। दिया इसमें क्षेत्रफल में वह देश का पांचवा राज्य है। दूसरा दिया है देश की जनसंख्या में इसका 16.5% का योगदान है। तो ये तो सही है, क्षेत्रफल पांचवा स्थान है, ये गलत है। तीसरा दिया इसका यौन अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है, ये भी गलत है। चौथा है इसकी साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है, ये सही है। यानी दो और चार इसमें सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 26 है, 2011 के अनुसार प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है? तो सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला पूछ रहा है 26 में, तो ये है रामपुर। आंसर होगा डी, रामपुर। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्न में से कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है? तो वो है इलाहाबाद, जिसको इस समय प्रयागराज के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, 2011 जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है। तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन है 2011 के अनुसार? तो इसका आंसर होगा A Gautam Buddha Nagar. Question number 29 है, उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद है। तो उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन है? तो वह है लखीमपुर खीरी। क्वेश्चन नंबर 30 है, 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर है। तो प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? तो वो है 77.3%। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए up special से। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।